नमस्कार, SwenToday में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं हूं हिंगलाज दान। हिमाचल प्रदेश के विधानसभा चुनाव में मतदान लगभग पूरा हो चुका है। 12 जिलों की 68 विधानसभा सीटों पर लगभग 50 लाख मतदाताओं ने 337 प्रत्याशियों का भाग्य तय किया है। इस बात का पता 18 दिसंबर को चलेगा कि कौन किस रण से विजयी हुआ है। इन 337 प्रत्याशियों में से बासठ विधायक मैदान में हैं, 6 विधायकों के टिकट कट चुके हैं। इसके अलावा मौजूदा वीरभद्र सिंह सरकार के 10 मंत्री भी मैदान में हैं। 42 सीटों पर बसपा ने भी अपने प्रत्याशी उतारे हैं और मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी ने भी 41 सीटों पर अपने प्रत्याशी उतारे हैं। विधानसभा सीटों के लिहाज से देखें तो सबसे ज्यादा विधानसभा सीटें कांगड़ा जिले में है, जहां 15 विधानसभा सीटें हैं। उसके बाद मंडी में 10 विधानसभा सीटें हैं और सबसे कम विधानसभा सीटों में देखें तो एक सीट किन्नौर में और लाहौल स्पीति में भी एक सीट है। इन 337 प्रत्याशियों में से सबसे ज्यादा प्रत्याशी धर्मशाला सीट पर हैं, जहां 12 प्रत्याशी मैदान में हैं और सबसे कम 2 प्रत्याशी झंडूता सीट से चुनावी मैदान में हैं। 2012 के चुनावों में लगभग तिहत्तर पॉइंट इक्यावन प्रतिशत का मतदान हुआ था और अगर 1977 और 1990 को छोड़ दे तो हिमाचल प्रदेश में हमेशा से विधानसभा चुनाव में मतदान 70% से ज्यादा हुआ है। अब अगर दिग्गज सीटों की बात करें कि कौन सी सीट पर कौन सा दिग्गज है, किस पार्टी का है और उसके क्या रणनीतिक परिणाम हो सकते हैं, तो उसमें सबसे पहली मौजूदा मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह की सीट की बात करेंगे, जो अर्की से इस बार चुनाव लड़ रहे हैं, जो पिछली बार शिमला ग्रामीण सीट से थे। शिमला ग्रामीण की सीट उन्होंने इस बार अपने बेटे विक्रमादित्य के लिए खाली छोड़ दी है। इससे पहले कांग्रेस विक्रमादित्य सिंह को टिकट देने को लेकर भी राजी नहीं थी, क्योंकि वो एक परिवार एक टिकट के फॉर्मूले पर चल रही थी। लेकिन वीरभद्र सिंह की जिद के आगे उन्होंने झुकना पड़ा और वीरभद्र सिंह ये पहले ही स्पष्ट कर चुके हैं कि उनका ये आखिरी चुनाव है और वो कहीं ना कहीं अपने बेटे को राजनीतिक रूप से स्थापित करने की कोशिशें कर रहे हैं। शिमला ग्रामीण सीट से विक्रमादित्य के सामने बीजेपी ने प्रमोद वर्मा को चुनावी मैदान में उतारा है और लगभग ये जो 337 प्रत्याशी हैं उनमें से ऐसा माना जा रहा है कि प्रमोद वर्मा सबसे ज्यादा पढ़े लिखे प्रत्याशी हैं। बीजेपी की ओर से जो मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार है प्रेम कुमार धूमल, वो इस बार सुजानपुर सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। इससे पहले वो हमीरपुर सीट से विधायक थे, लेकिन ऐसा माना जाता है कि ये सुजानपुर सीट बीजेपी के लिए काफी मुश्किल थी और इसलिए प्रेम कुमार धूमल जैसे मजबूत चेहरे को इस सीट पर उतारा है। प्रेम कुमार धूमल के सामने उनके ही राजनीतिक शिष्य कहे या 2010 तक उनके साथ चलने वाले राजेंद्र राणा चुनावी मैदान में है और राजेंद्र राणा 2012 से वहां पर मौजूदा विधायक भी हैं। इसके बाद अगर बात करें तो मंडी सीट से अनिल शर्मा चुनावी मैदान में है, जो कांग्रेस के पूर्व मंत्री सुखराम के बेटे हैं और मौजूदा वीरभद्र सिंह सरकार में भी मंत्री थे, लेकिन चुनावी ऐलान से कुछ वक्त पहले कांग्रेस से पाला बदल करके अपने पिता के साथ में बीजेपी में आ गए थे। ऊना की सीट से सतपाल सिंह सती चुनावी मैदान में है। सतपाल सिंह बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष, इस लिहाज से भी ऊना की सीट काफी महत्वपूर्ण हो जाती है हिमाचल की सियासत में। नादौन की सीट से सुखविंदर सिंह सुक्खू चुनावी मैदान में है। जीएस बाली नगरोटा की सीट से चुनावी मैदान में है और इसके अलावा कोल सिंह मंडी की द्रंग सीट से चुनावी मैदान में है और उनके लिए दिक्कत यह भी है कि कांग्रेस के ही प्रदेश उपाध्यक्ष चंद ठाकुर भी बागी कांग्रेस के चुनावी मैदान में है, इससे उनकी मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। खबर लिखे जाने तक लगभग पैंसठ प्रतिशत मतदान हो चुका है, जो कि पिछले साल के तिहत्तर प्रतिशत से आठ प्रतिशत कम है। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए SwenToday.
हमारे और नए अपडेट्स जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकन ताकि कोई वीडियो मिस ना हो।